सुनो मेरी बात, कहाँ पे थे हम? हाँ, दो सॉल्यूशन थे हमारे पास। एक था आपका एन हेक्सेन, एन हेक्सेन था आपका एक दो तीन चार पाँच छः, ये था आपका एन हेक्सेन। दूसरा कौन सा था? दूसरा ये था एन हेक्सेन। दूसरा कौन सा था बच्चों? एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः और सात, ये था एन हेप्टेन। मेरी बात सुनो, हाँ ठीक है ना, एन हेप्टेन। आप खुद ही देख लो ना इन्हें, दोनों दिखने में भी सेम है। मतलब आप सोचो ना कि यहाँ पे जो एन हेप्टेन है ना, ये सारे नॉन पोलर नॉन पोलर है, सारे जितने भी एन हेप्टेन है नॉन पोलर नॉन पोलर है, और ये भी आपके सारे नॉन पोलर है। तो इनमें इंटरेक्शन क्या होंगे? इन दोनों में नॉन पोलर, मतलब जितने भी एन हेक्सेन है इन सब में नॉन पोलर इंटरेक्शन है, हेप्टेन में भी non polar non polar interaction है। और जब मैं इनको ऐड करूंगा, मैंने वापस से बताया, देखो ये आपका नॉन पोलर है, ये भी आपका नॉन पोलर है, और मास देखो लगभग दोनों का मास सेम है, एक दो कार्बन का फर्क है, एक, एक ही कार्बन का फर्क है, ठीक है ना। और अब जो सॉल्यूशन बनेगा इसमें कौन कौन होगा बच्चों? इसमें एन हेक्सेन होगा और कौन होगा? एन हेप्टेन। और देखो अगर दोनों नॉन पोलर है, देखो दोनों अगर नॉन पोलर है, देखो पहले दोनों नॉन पोलर नॉन पोलर थे, अब ये वाला भी नॉन पोलर है और ये वाला भी नॉन पोलर है, तो इनमें भी इंटरेक्शन कैसे होंगे? जैसे यहाँ पे हेप्टेन, हेप, देखो यहाँ पे बहुत सारे हेप्टेन हो गए, सुनो अब देखो आपको क्लियर होगा, यहाँ पे बहुत सारे हेप्टेन हो गए ऐसे, ठीक है ना, और यहाँ पे बहुत सारे हेक्सेन हो गए इस तरह से। तो देखो यहाँ पे मैं बोल रहा था ना ए ए इंटरेक्शन, ए और ए दोनों भी इनमें जो इंटरेक्शन है, ये वाला बी और ये वाला भी हेप्टेन है, इनमें जो इंटरेक्शन है, और यहाँ पे कौन है आपका, यहाँ पे एक तो हेक्सेन होगा और दूसरा होगा हेप्टेन। तो ए और बी में जो इंटरेक्शन है ना, ऑलमोस्ट सारे के सारे नॉन पोलर है, तो इन दोनों में, इन दोनों में और इन दोनों में इंटरेक्शन क्या होगी बच्चों, ऑलमोस्ट तीनों में, चाहे आप दोनों हेक्सेन ले लो, दोनों हेप्टेन ले लो, एक हेक्सेन और एक हेप्टेन ले लो, तो इनमें भी इंटरेक्शन क्या होगी, ऑलमोस्ट सिमिलर होगी। तो ये किसका एग्जाम्पल है सर जी? यहाँ पे जो डेल्टा वॉल्यूम आएगा या डेल्टा एच आएगा मिक्सिंग का, या जो भी डेल्टा वी आएगा मिक्सिंग का, कितना आएगा बच्चों, जीरो आएगा। कितना आएगा, जीरो आएगा, क्योंकि ये आइडियल मिक्सिंग का एग्जाम्पल है। क्या आप सभी को फर्स्ट एग्जाम्पल समझ में आया आइडियल मिक्सिंग का? N hexane and N heptane को अगर मैं मिक्स करूं, जो भी आपका सॉल्यूशन होगा उसमें जो वॉल्यूम आएगा वो चेंज नहीं होगा। तो it is the example of ideal mixing. और I hope नीचे देख के आपको सारे कंसेप्ट क्लियर हो चुके होंगे। ए ए में non polar non polar interaction है, बी बी में भी non polar non polar interaction है, और ए बी में भी नॉन पोलर नॉन पोलर है। ये भी नॉन पोलर, ये भी नॉन पोलर, बस फर्क एक दो कार्बन का है, तो इससे कोई इतना फर्क नहीं पड़ता। अब बोलो फर्स्ट एग्जाम्पल सभी बच्चों को समझ में आया। एन हेक्सेन और एन हेप्टेन को अगर मैं मिक्स कर दूं, दोनों भी नॉन पोलर है, दोनों भी नॉन पोलर है और दोनों में मास में कोई इतना ज्यादा डिफरेंस नहीं है, तो जो भी सॉल्यूशन बनेगा आपका वो आपका आइडियल सॉल्यूशन होगा। समझे या नहीं समझे बताओ आप सारे के सारे बच्चे, क्लियर है एकदम पानी की तरह, बोलो। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखो, हाँ सभी को क्लियर है ना, N hexane and N heptane is the example of ideal solution. अब एग्जाम्पल नंबर जब टू लूँगा ना मैं दूसरा, तो आपकी आँखें खुली हो जाएँगी और आप बोलोगे अच्छा अब समझ में आया सर आप क्या कहना चाहते थे। मैं अब दो पोलर चीज ले लेता हूँ, ठीक है ना। अब यहाँ से आगे चीजें बहुत इंटरेस्टिंग है, C H three O H, ठीक है ना, और यहाँ पे भी ले लेता हूँ C H three C H two O H. हाँ अब देखो, और case number two C H three O H C H three C H two C H two O H. अब आपको सारी चीजें क्लियर होगी बच्चों। देखो इस ऑक्सीजन पे नेगेटिव आएगा और हाइड्रोजन पे पॉजिटिव आएगा, सही है ना। देखो दिखाई दे रहा है आपको, ऑक्सीजन पे नेगेटिव हाइड्रोजन पे पॉजिटिव। तो आप बोलोगे सर अगर अलग-अलग एटम है ना तो ये भी आपका पोलर है और ये भी आपका पोलर है, और अगर दो पोलर चीजें हो और देखो इसका मास आप अगर निकालोगे तो देखो एक कार्बन, बस एक दो कार्बन का फर्क है दोनों में, तो बच्चों आप बोल सकते हैं कि मास में कोई ज्यादा चेंज नहीं है। पहली बात तो ये कि दोनों पोलर है, ठीक है ना। यानी कि अब मैं थोड़ा एक्सप्लेन करूं इसको, इसको अगर एक्सप्लेन करूं तो देखो यहाँ पे C H three O H होगा, नीचे भी C H three O H होगा, और अगर मैं दोनों में इंटरेक्शन देखूं तो ये आपका पोलर है और ये भी आपका पोलर है, तो इनमें इंटरेक्शन होगी पोलर पोलर वाली। और अगर मैं इसकी बात करूं C H three C H two O H, ये भी आपका पोलर है, नीचे क्या लिखूं वापस से C H three C H two O H, ethanol है, ये भी आपका पोलर है। बच्चों इन दो, इसमें भी कौन सी इंटरेक्शन है, पोलर पोलर, इसमें भी पोलर पोलर है, लेकिन जब मैं नया सॉल्यूशन बनाऊँगा तो उसमें कौन होगा आपका C H three O H होगा और C H three C H two O H होगा। देखो नीचे वाला भी पोलर है, ऊपर वाला भी पोलर है, तो इन दोनों में यानी कि ए और बी में, यहाँ पे लिख दूँ बी बी में और ए ए में, तो देखो अब आपको सारी चीजें क्लियर हो रही होगी। सर जी दो मिथेनॉल है, दोनों भी पोलर है, दो इथेनॉल है, दोनों भी पोलर है, ये आपका बी था, ये आपका ए था। यहाँ पे जो ए ए इंटरेक्शन है और जो बी बी इंटरेक्शन है, ये दोनों ऑलमोस्ट सेम है। देखो पोलर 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 पोलर, और जो आपका ए बी इंटरेक्शन होगा वो भी क्या होगा आपका सर पोलर पोलर, यानी सारे इंटरेक्शन ऑलमोस्ट एक सरीखे है, बराबर है ना। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात बच्चों, इनके मास में इतना चेंज नहीं है, एक दो कार्ब, एक कार्बन का चेंज चलता है, एक आधा कार्बन अगर चेंज हुआ तो कोई फर्क नहीं पड़ता, यानी कि ये भी आपका आइडियल सॉल्यूशन का एग्जाम्पल है। मजा आया सभी बच्चों को सीख के, जल्दी बताओ क्या यहाँ तक की बातें सभी को क्लियर है, मैसेज करके बताओ हाँ सर मजा आया और समझ में भी आया, जल्दी बताओ। मिथेनॉल और इथेनॉल अगर आपको गिवन है तो याद रखना मिथेनॉल और इथेनॉल आपका आइडियल सॉल्यूशन बनाते हैं। Is it clear और नॉट, बताओ सारे बच्चे मैसेज करो अभी मुझे।
मिथेनॉल और इथेनॉल आपका आइडियल सॉल्यूशन बनाते थे, बनाते हैं, ठीक है ना? ओके, समझ में आया सभी को? लेकिन अब कहानी में ट्विस्ट, अब कहानी में ट्विस्ट, सर ट्विस्ट क्या है बताओ थोड़ा सा। अब मैं पोलर तो सब लूँगा, पोलर लूँगा दोनों भी, नॉन पोलर लूँगा, लेकिन कहानी में थोड़ा सा चेंज करूँगा, थोड़ा सा, थोड़ा सा चेंज करूँगा। और चेंज क्या होगा बच्चों, ध्यान से सुनना, चेंज क्या होगा ध्यान से सुनना। और सारे बच्चे अब मुझे बोलेंगे हाँ सर अब समझ में आया आइडियल और नॉन आइडियल को कैसे पहचानते हैं, नॉन आइडियल का तो हम देखेंगे। जब मैं आप दो एग्जाम्पल ले लूँगा ना, आप खुद मुझे बता दोगे कि ये आइडियल नहीं है या आइडियल है। बोलो, यहाँ पे देखो C H three O H और देखो C H three C H two C H two O H. बच्चों बताओ, ये देखो पॉजिटिव निगेटिव है तो ये भी पोलर है आपका, ऑक्सीजन पे निगेटिव हाइड्रोजन ये भी पोलर है। क्या ये दोनों आप आइडियल सॉल्यूशन बनाएँगे? मैसेज करो हाँ या ना। क्या ये दोनों प्रोपेनॉल, प्रोपेन वन ऑल या प्रोपेनॉल और आपका इथेनॉल, ये वाला आपका आइडियल सॉल्यूशन बनाएगा बच्चों? आप खुद ही बताओ मुझे, आपको लगता है आइडियल सॉल्यूशन बनेगा? जल्दी से बताओ हाँ या ना। क्यों नहीं बनेगा? क्यों नहीं बनेगा? क्योंकि सर इनका मास देखो थोड़ा ज्यादा ही है, और अगर मास ज्यादा है ना तो जो ए और बी का इंटरेक्शन होगा ना वो इतना कुछ अच्छा नहीं होगा, या हम बोलेंगे अलग इंटरेक्शन होगा। तो अगर मास में ज्यादा डिफरेंस है तो आइडियल सॉल्यूशन नहीं बनाते बच्चों, ये बात मुझे बतानी थी, समझे या नहीं समझे जल्दी बताओ। मास में अगर ज्यादा डिफरेंस है तो चाहे दोनों पोलर हो या दोनों नॉन पोलर हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर मास में डिफरेंस है ना भाई, सब जगह पे डिफरेंस चलेगा, मास में डिफरेंस हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे, हम आइडियल सॉल्यूशन नहीं बनाएँगे, ठीक है ना। और आखिरी एग्जांपल देखो, और आप मुझे बताना, बेंजीन और टोल्यून, टोलुइन आपने पढ़ा था ना, एक तो आपके पास बेंजीन है, बेंजीन आपका नॉन पोलर होता है यार, बता चुका हूँ मैं, ये होता है नॉन पोलर। और अगर टोलुइन की मैं बात करूँ तो यहाँ पर भी सारे आइटम सेम हो गए, ऊपर सी एच थ्री होगा, ये आपका टोल्यून होगा, ठीक है ना। यहाँ पे लिख दूँ टोल्यून, ये आपका होगा बेंजीन। मैं बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल बता रहा हूँ, बहुत कम जगह पे आपको इतने एग्जाम्पल मिलते हैं। तो आप मुझे बताओ बच्चों, दोनों आइडियल, ये भी नॉन पोलर है, देखो पॉजिटिव निगेटिव कहीं पे नहीं दिखाई दे रहा आपको, सारे आइटम एक जैसे, और ये भी नॉन पोलर है। और बताओ क्या ये आइडियल सॉल्यूशन बना पाएँगे, हाँ या नहीं? सारे सारे बच्चे मैसेज करो, क्या ये दोनों आइडियल सॉल्यूशन बना पाएँगे बच्चों? सारे के सारे बच्चे मैसेज करो, मुझे हर एक का मैसेज आना चाहिए, मुझे हर एक का मैसेज देखना चाहिए, सबको समझ में आया या नहीं मुझे पता करना है, जल्दी बोलो क्या ये दोनों आइडियल सॉल्यूशन बनाएँगे या नहीं बनाएँगे, जल्दी बताओ। बेंजीन और टोल्यून, हाँ बनाएँगे, यस सर। और बताओ, और बताओ जल्दी से, क्या ये दोनों आइडियल सॉल्यूशन बनाएँगे, यस और नो, क्लियरली बताओ।
बताओ सभी बच्चे, बताओ जल्दी से, बेंजीन और टोल्यून आइडियल सॉल्यूशन बनाएँगे या नहीं बनाएँगे? दोनों भी नॉन पोलर है आपके बेचारे। टोल्यून भी आपका नॉन पोलर होता है, ठीक है, बेंजीन भी आपका नॉन पोलर होता है। बच्चों इनमें जो मास है ना ऑलमोस्ट सेम है, एक कार्बन का फर्क है। मैंने बोला था एक कार्बन का फर्क इतना कुछ मतलब मायने नहीं रखता, ठीक है ना। तो ये दोनों आइडियल सॉल्यूशन, आइडियल सॉल्यूशन बनाएँगे, ठीक है। क्या सभी को आइडियल कंडीशन समझ में आई? क्या सभी को आइडियल सॉल्यूशन की कंडीशन समझ में आई? अब मैं सारे एग्जाम्पल आपके सामने वापस से सारे के सारे एग्जाम्पल और आइडियल सॉल्यूशन क्या होता है एक बार आपको बता देता हूँ, ठीक है ना बच्चों। सबसे पहली बात तो ये कि जो आइडियल सॉल्यूशन है, for ideal solution volume of mixing क्या होगा? जीरो होगा। एंथैल्पी ऑफ मिक्सिंग क्या होगी? जीरो होगी। एंट्रोपी हमेशा क्या होती है? ग्रेटर देन जीरो यानी पॉजिटिव। गिब्स फ्री एनर्जी क्या होती है मिक्सचर की? लेस देन जीरो होती है हमेशा, यानी कि निगेटिव होती है। ये बात। उसके बाद एग्जाम्पल मैंने आपसे कौन कौन से बताए भाई, एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है। एन हेक्सेन, यहीं से एग्जाम्पल आएँगे आपके एग्जाम में, और एन हेप्टेन, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद देखो यार, सुनना अच्छे से। उसके बाद, उसके बाद मिथेनॉल, मिथेनॉल और इथेनॉल, इथेनॉल ये दोनों। उसके बाद बेंजीन, बेंजीन। हाँ प्रीतिश, मी लेक्चरला करतो तुला कॉल। हाँ।